मनत पूरी हो इसलिए यहाँ पुजारी सिर पर फोड़ता है नारियल हम सबने किसी मनत को पुरा करने के लिए पुजारी से पुजा करते है और पुजारी के अनुसार ही सब काम करते है लेकिन हमारे देश में श्रद्धा का बड़ा महत्वा माना जाता है लोग मननत पुरी करने के लिए कुछ भी करने के लिए तेयार रहते हैं लकिन एक ऐसा मंदिर जहां मननत पुरी होने के लिए पुजारी सिर पर नारियल फोड़ता है हम सब को पता है कि नारियल कितना कठोर होता है इससे हमारे सिर के दो तुकडे भी हो सकते है लेकिन मनत के लिए लोग सिर पर ही नारियल फुड़वा लेते है यह मंदिर तमिलनाडू में महालक्ष्मी का मंदिर है इस मंदिर में यह मानियता काफी सालों से ऐसा ही होता आया है इसके कारण जिसने भी मननत को पुरी करवाना है तो उसको सिर पर नारियल फुरवाना पड़ेगा क्योंकि वहां के लोग कहते हैं कि अगर ऐसा नहीं किया तो माता रानी आपकी मनुकामना को पुरा नहीं करती है मानते हैं कि इस मंदर के लिए लोगों में इतनी श्रद्धा है कि यहां काफी संख्या में दर्शन के लिए भक्तु दुर्दुर से आते हैं माता रानी के भक्तों के सिर पर मंदिर के पुजारी नारियल फोड़ते हैं इसमें पुरुष ही नहीं बल्कि महिलाएं भी ज्यादा संख्या में शामिल होती हैं नारियल एक त्योहार पर फोड़ा जाता है लेकिन लोग इसके लिए लाइन में लगते हैं नारियल थोड़ने के बाद कई लोग घायल हो जाते हैं मंदिर उनके सिर पर अगर्बती की राक जिसे विबूती कहा जाता है और हल्दी लगाई जाती है इस दोरान मंदिर में चिकित सको की टीम भी मुझुद होती है क्योंकि नारियल काफी सक्त होता है